तूफानी समंदर भी जिसके आगे खामोश हो जाए, हर सरताज जिसके आगे सर झुकाए,
कौन सा हंगामा होगा नब्बे दिन बाद, कैसे बड़ा हाथ मारेंगे ट्रिपल आर के मेकर्स, कौन से ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर दिखेगी फिल्म।
धरती की छाती का लाल।
हेलो दोस्तों, मैं नितिन आपका स्वागत करता हूं Bollygrad स्टूडियोज में। जल्दी आने वाली फिल्म ट्रिपल आर, जिसे देखने के लिए हर कोई बेताब है, सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि बाहर देश में भी फिल्म के दीवाने बेताब हैं। फिल्म के प्रमोशन जोरों शोरों पर हैं, जहां राजामौली संग फिल्म के स्टार कास्ट को भी देखने को मिली। फिल्म के इस ग्रैंड इवेंट में एक पूरी स्टार कास्ट के अलावा स्टेज पर एक और पर्सन नजर आए जिनका नाम है जयंतीलाल गड़ा, और आते ही इन्होंने सबकी अटेंशन अपने तरफ कर ली जब बताया कि सेवेंटी से नाइन्टी के दिनों के अंदर फिल्म ओ टी टी पर नजर आएगी, जिसमें फिल्म डिजिटली तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ा वर्जन हमें जी फाइव पर देखने को मिलेगी और हिंदी वर्जन हमें नेटफ्लिक्स पर देखने को मिलेगा। ऐसे में जहां हर फिल्म अपने थिएट्रिकल रिलीज के बाद चार हफ्ते बाद ही ओ टी टी पर देखने को मिल जाती है, वहीं ट्रिपल आर फिल्म शायद से ज़्यादा लंबे समय तक थिएटर में टिकने की उम्मीदें हैं, जिसके चलते डिजिटल फिल्म इतने देर से जनता को देखने को मिलने वाली है। फिल्म जहां हर जगह अपना परचम लहरा रही है, जिसकी वजह एक नहीं अनेक है, क्योंकि फिल्म की स्टार कास्ट में जहां साउथ से लेकर बॉलीवुड के कलाकार इस फिल्म का हिस्सा होने वाले हैं, वहीं फिल्म को राजामौली जैसे डायरेक्टर का साथ मिलना अपने आप में फिल्म के लिए प्लस पॉइंट है और फिल्म का इतनी भाषाओं में रिलीज होना इसे और बेहतर बना रहा है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस फिल्म की ओर खींची चली आ रही है। और अपना स्तर और ऊंचा करने के लिए मेकर्स ने फिल्म को आईमैक्स फॉर्मेट में रिलीज किया जाएगा बड़े स्तर पर, जिसमें इंडिया में ही नहीं बल्कि यू एस ए में आईमैक्स स्क्रीनिंग पर ट्रिपल आर का बोलबाला होने वाला है। फिल्म को कई जगह पर प्री बुकिंग भी शुरू हो गई है और वहीं सौ से अधिक आईमैक्स थिएटर पर राजामौली की ट्रिपल आर फिल्म दिखेगी, जो फिल्म के लिए एक मैसिव कलेक्शन कलेक्ट करने को बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म साबित होगा। और यू एस ए में फिल्म चौबीस और पच्चीस को भारी कमाई करने वाली है। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि जिस तरह से इस फिल्म का हाइप बढ़ रही है, उस तरह से देखकर लग रहा है कि फिल्म इस बार सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक करने वाली है। ऐसे में देखना मजेदार होगा कि फिल्म जब बड़े पर्दे पर पच्चीस मार्च को आएगी तब असल में क्या होगा। इसी के साथ मैं लेता हूं आपसे अलविदा, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।